नमस्कार, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय योग विभाग आपका स्वागत करता है। आज के इस वीडियो में जो अभ्यास हम आपको बताने जा रहे हैं, वे कुछ कठिन स्तर के अभ्यास हैं। पहला अभ्यास वातायन का करेंगे, जो संतुलन बनाने वाला अभ्यास है, परंतु ध्यान रहे कठिन स्तर के अभ्यासों में आपका स्वस्थ होना जरूरी है। वातायन अभ्यास पर घुटने पर अधिक जोर आता है, पैरों के जोड़ों पर अधिक जोर पड़ता है, तो सावधानी पूर्वक करें। पैर को मोड़कर दूसरी जंघा के पास रख लेंगे। पैर को धीरे मोड़ते हुए आप अपनी बाएं पंजे के पास दाएं घुटने को अच्छी तरह हाथों के सहारे स्थापित कर लें। अंतिम स्थिति में धीरे-धीरे कमर सीधी करते हुए हाथों को आपस में मोड़कर वातायन की अंतिम स्थिति में आ जाएं। कुछ देर होल्ड करेंगे, इस स्थिति में रुकेंगे व धीरे से श्वास भरते हुए हाथों को खोलकर हाथों के सहारे ज़मीन से दाएं घुटने को उठाएंगे। ऊपर आते हुए धीरे धीरे यही अभ्यास दूसरे पैर से भी करेंगे। ठीक इसी प्रकार जिस प्रकार हमने दाएं पैर को मोड़कर किया था। यह अभ्यास पैरों की मांसपेशियों, घुटनों के जोड़ों को मजबूत करता है। यह अभ्यास किडनी की अत्यधिक कार्यशीलता को कम करता है, साथ ही साथ ब्रह्मचर्य के पालन में लाभकारी अभ्यास है। अगला अभ्यास नटराज आसन का करेंगे। अगला क्रम संतुलन बनाने वाला अभ्यास है। धीरे से अपने दाएं पैर को मोड़कर दाएं हाथ से पकड़ लें और पैर को पीछे की ओर शरीर से दूर ऊपर की ओर खींचने का प्रयास करेंगे। यह अर्ध नटराज आसन की स्थिति है। धीरे से वापस आकर हम पूर्ण नटराज आसन का अभ्यास करेंगे। आप पैर को, पंजे को अंदर या बाहर किसी प्रकार से मोड़कर अधिकतम ऊपर उठाएंगे। हाथ को मोड़कर कोहनी की दिशा ऊपर की ओर रहेगी। संतुलन बनाते हुए धीरे धीरे जाएं व धीरे से अपने बाएं हाथ को ऊपर की ओर उठाएं। यह नटराज आसन की अंतिम स्थिति है। यदि आप इसी में ही और एडवांस पोस्चर करते हैं, आपकी कमर लचीली है, हाथ के कंधे लचीले हैं, हाथ लचीले हैं, तो आप दोनों हाथों से पैर के पंजे को पकड़कर सिर पर लगाकर या फिर अंतिम स्थिति में पैर को ऊपर की ओर अधिकतम खिंचाव देकर नटराज आसन की अलग-अलग पोजीशन कर दिखा सकते हैं, कर सकते हैं। यह आपके अभ्यास पर निर्भर करता है कि आप किस स्तर पर अभ्यास कर सकते हैं।
परंतु ध्यान रहे, इससे पूर्व आपको सामान्य योगाभ्यास नियमित रूप से करना है। शरीर को सबल व लचीला बनाने का प्रयास करना है। नियमित योगाभ्यास से जब मांसपेशियों पर, शरीर पर हल्का फुल्का नियंत्रण होने लग जाए, तब आप अभ्यास के इस स्तर पर आएँगे। नटराज आसन का अभ्यास तंत्रिका तंत्र पर व साथ ही साथ शारीरिक व मानसिक स्तर पर एकाग्रता व संतुलन स्थापित करता है। यह अभ्यास कमर को लचीला बनाता है, विशेष रूप से पैरों व हाथों पर अधिक प्रभाव देता है। नटराजासन के बाद यह अभ्यास कमर पर हल्का फुल्का खिंचाव उत्पन्न करता है। यदि आप अभ्यास एडवांस पोस्चर के लिए करते हैं तो यह अधिक खिंचाव देता है। तो आप इसके बाद काउंटर पोजीशन आगे झुकने वाला अभ्यास कर सकते हैं, जिसमें आप पादहस्तासन का अभ्यास देख रहे हैं, आगे झुककर किया जाने वाला, ताकि आपकी कमर फिर से सामान्य स्थिति में आ सके। जो मांसपेशियों पर खिंचाव उत्पन्न हुआ था, मांसपेशियाँ शिथिल हो सके। यहीं से अगला अभ्यास चक्रासन का करेंगे। चक्रासन पीछे झुककर किए जाने वाले आसनों में एक अभ्यास है। धीरे से श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर की ओर उठाएँ, धीरे धीरे कमर से पीछे झुकते हुए। ध्यान रहे, इसमें आपको अपने हथेलियों को ज़मीन की ओर लेकर जाना है। यदि आपकी कलाइयाँ कमज़ोर हैं या फिर किसी प्रकार की बीमारी है, रोग है, तब आप यह अभ्यास ना करें। गर्भवती महिलाओं को यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। आप अभ्यास को और अच्छा करने के लिए धीरे धीरे हाथों को अंदर की ओर भी लेकर आ सकते हैं और धीरे से उसी प्रकार वापस आना है। इसके लिए कमर की मांसपेशियों का मजबूत होना आवश्यक है यदि आप यह अभ्यास कर रहे हैं। शुरुआत में दीवार के सहारे भी अभ्यास किया जा सकता है। वापस आने के बाद आप आगे झुकने वाला अभ्यास ठीक उसी प्रकार करेंगे काउंटर पोजीशन के लिए, ताकि जो पीछे झुकने वाले अभ्यास के बाद कमर में खिंचाव उत्पन्न हुआ, आप आगे झुककर किए जाने वाले अभ्यास कर कर कमर की मांसपेशियों को विश्राम की स्थिति में लेकर आएँ। चक्रासन का अभ्यास तंत्रिका तंत्र पर, पाचन तंत्र पर, श्वसन तंत्र पर व हृदय की मांसपेशियों पर काफ़ी अच्छा प्रभाव डालता है। हार्मोन्स के सीक्रेशन के लिए यह अभ्यास अंतःस्रावी ग्रंथियों को नियमित करता है। साथ ही साथ स्त्री रोगों में लाभकारी अभ्यास है। अगला अभ्यास शीर्षासन का करेंगे, सिर के बल किया जाने वाला अभ्यास। यह भी एडवांस पोस्चर है, परंतु ध्यान रहे जिन्हें उच्च रक्तचाप की समस्या है, हृदय रोग या फिर गंभीर कब्जे की समस्या, किडनी से संबंधित समस्या या फिर सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की कानों में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है, वे यह अभ्यास ना करें। मासिक धर्म के दौरान इसका अभ्यास वर्जित है। यदि माइग्रेन की अत्यधिक समस्या बनी रहती है तो शीर्षासन का अभ्यास ना करें, क्योंकि इसमें अधिक से अधिक सिर की ओर दबाव बढ़ता है। अभ्यास किस प्रकार करना है? सर्वप्रथम शशांकासन में आप आएँगे। हाथों की उंगलियों को इंटरलॉक करते हुए आप इस प्रकार बाँध लेंगे कि आप हाथों का सपोर्ट ले सकें।
सिर को अच्छी तरह स्थापित करना है। सिर के अग्र या मध्य भाग को, जिसमें आप इस आसानी से संतुलन बना सकें, घुटनों को सीधा करेंगे। पर्वतासन की स्थिति में धीरे धीरे हाथों पर सिर पर दबाव बनाते हुए ऊपर की ओर उठेंगे, संतुलन बनाते हुए पैरों को सीधा करेंगे। शीर्षासन की अंतिम स्थिति धीरे धीरे यदि आपको संतुलन बनाने में दिक्कत होती है तो आप प्रारंभिक स्थिति में एडवांस पोस्चर के लिए दीवार का सहारा ले सकते हैं। पूरी सावधानी में ही अभ्यास करें यदि आप अभ्यस्त हैं, अन्यथा किसी कुशल योग प्रशिक्षक के मार्गदर्शन में ही अभ्यास करें। यह अभ्यास सहस्त्रार चक्र को प्रभावित करता है, साथ ही साथ मानसिक शांति प्रदान करता है। तनाव, चिंता व अन्य मनोविकारों को दूर करने में सहायक अभ्यास है। यह अभ्यास डायबिटीज़, मधुमेह के लिए काफ़ी लाभकारी अभ्यास है। अगला अभ्यास उष्ट्रासन का रहेगा। पिछली वीडियो में आपने इसके सावधानी व लाभों को जाना था। अभ्यास पूर्ण स्थिति में किस प्रकार आना है, दोनों हाथों को पीछे की ओर लेकर जाएँगे, जिस प्रकार आप चक्रासन में जाते हैं, पीछे झुकने किए जाने वाले अभ्यास में हाथों को पीछे लेकर जाते हैं, ठीक उसी प्रकार ज़मीन पर अच्छी प्रकार स्थापित करेंगे, कमर पर अधिकतम खिंचाव देते हुए, हथेलियों को स्थापित करते हुए धीरे धीरे अंदर की ओर पंजों को पकड़ने का प्रयास करेंगे। अंतिम स्थिति में कोहनियाँ आपस में मिली हुई, सिर पंजों से लगा हुआ। जितनी देर हो सका उतनी देर रुकने का प्रयास करें। व धीरे से श्वास भरते हुए हाथों को सीधा करें, हथेलियों पर दबाव देकर, कमर पर थोड़ा दबाव देकर धीरे धीरे वापस आएँगे और इसी के साथ काउंटर पोजीशन शशांक आसन का अभ्यास करेंगे। पीछे झुककर किए जाने वाले अभ्यासों में वज्रासन सीरीज में शशांकासन का अभ्यास। जब आप अधिक पीछे झुककर किए जाने वाले अभ्यास करते हैं, कमर को अधिकतम मोड़कर, तब आप अपने घुटनों को खोलकर माथे को या फिर ठुड्डी को, चिन को ज़मीन से लगाकर भी शशांकासन का अभ्यास कर सकते हैं कमर को विश्राम देने के लिए। अगला अभ्यास एक पाद सिरासन या एक पाद स्कंदासन का। आपको अपने पैर को उठाकर कंधे पर रखना होता है, तो किसी भी पैर से आप अभ्यास प्रारंभ कर सकते हैं। आपको हाथों के सहारे धीरे धीरे कंधे पर लेकर जाना है, पीठ के पीछे पैर को मोड़ते हुए धीरे धीरे ठीक कंधे पर स्थापित करना होता है। जितना अधिकतम आप दबाव देकर कमर को सीधा करने का प्रयास करेंगे, आपकी स्थिति उतनी अच्छी होगी। अंतिम स्थिति में दोनों हाथों को जोड़ लें। ध्यान दें, जिन्हें स्लिप डिस्क, साइटिका या हर्निया की समस्या है वे अभ्यास ना करें। एक पाद सिरासन का अभ्यास उदर की मांसपेशियों की मसाज कर आंतरिक अंगों को सबल बनाता है। यह अभ्यास कब्ज को दूर करता है, साथ ही साथ प्रजनन अंगों के विकारों हेतु एक योग चिकित्सा के रूप में काम करता है। यह अभ्यास पैरों में रक्त के संचार को बढ़ाता है। यही अभ्यास आप वापस आकर दूसरे पैर से भी करेंगे। पैर को धीरे धीरे हाथों के सहारे आप वापस लाते हैं व दूसरे पैर से भी अभ्यास करते हैं। शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाने में यह अभ्यास सहायक है। इसी प्रकार दोनों पैर से आप एक पाद स्कंदासन का अभ्यास करते हैं। अगला अभ्यास हनुमान आसन का रहेगा, जिन्हें स्लिप डिस्क, साइटिका, हर्निया या फिर हिप जॉइंट जिनका डिसलोकेट है, अपने स्थान पर नहीं है, किसी प्रकार की जॉइंट की समस्या हुई है, वे यह अभ्यास ना करें। धीरे से आपको अपने दाएँ पैर को आगे की ओर, बाएँ पैर को पीछे की ओर ले जाकर भूमि पर अच्छी प्रकार स्थापित करना है, पैरों पर खिंचाव देते हुए। अंत में दोनों हथेलियों को जोड़ते हुए पीछे की ओर देखने का प्रयास करना है। हनुमान आसन की अंतिम स्थिति। धीरे धीरे अभ्यास की अवधि को बढ़ाया जा सकता है। उसी प्रकार वापस आएँगे, हाथों को वापस लाते हुए पैरों को वापस लेकर आएँगे। सावधानी पूर्वक यही अभ्यास दूसरे पैर से भी करेंगे। यह अभ्यास पैरों व कुल्हों के लचीलापन को बढ़ाता है, साथ ही साथ रक्त के संचार को बढ़ाता है। यह उदर के अंगों की मालिश कर प्रजनन अंगों पर अच्छा प्रभाव डालता है। यदि आप दूसरे पैर से अभ्यास करते हैं तो हो सकता है आपको एक पैर से करने में कठिनाई हो और दूसरे पैर से अच्छे से हो सकता है। तो आपके इससे पूर्व स्ट्रेचिंग का भी अभ्यास करना है ताकि आप हनुमान आसन की अंतिम स्थिति भली प्रकार कर सकें। ज़ोर ज़बरदस्ती ना करें अभ्यास के दौरान। अगला अभ्यास टिड्डे का। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी कर लें, आगे की ओर झुकते हुए श्वास छोड़ें। पैरों को कंधों के ऊपर चढ़ाने का प्रयास करें। कमर को पैरों के पीछे लेकर जाने का प्रयास, इसके लिए आपके आगे झुकने वाले अभ्यासों का अच्छा होना आवश्यक है। और धीरे धीरे हथेलियों को ज़मीन पर स्थापित करते हुए पैरों को उठाने का प्रयास करें। ध्यान रहे, यदि आपकी हथेलियाँ कमज़ोर हैं तो यह अभ्यास करने में कठिनाई हो सकती है, अभ्यास ना करें। इसी में ही आप इसी पोजीशन में पैरों को बीच में लेकर आएँगे। टिड्डे बासन की दूसरी स्थिति, आप किसी भी स्थिति में अभ्यास कर सकते हैं। अभ्यास करने के बाद उसी प्रकार वापस आएँगे। धीरे धीरे हथेलियों पर ज़ोर देते हुए। यह एडवांस पोस्चर चल रहे हैं। यह एडवांस पोस्चर का अभ्यास आपको बताया जा रहा है। तो कुछ आपकी हैंड स्ट्रेंथनिंग के, कुछ बैकवर्ड बेंडिंग के अभ्यास हैं जो आपके शरीर पर सकारात्मक प्रभाव डालते हैं। अगला अभ्यास राजकपोतासन का। आपको अपने दाएँ पैर को आगे लेकर आना है, बाईं जंघा के पास रखना है, पीछे वाले पैर को सीधे करते हुए बाएँ पैर को धीरे धीरे दाएँ हाथ से पकड़ेंगे व दूसरे हाथ से पकड़ते हुए दोनों हाथ से पंजे को पकड़कर गर्दन को पीछे की ओर लेकर जाएँगे। पूरा दबाव पैरों पर रहेगा, पैर आपकी भूमि पर अच्छी प्रकार स्थापित रहे। यदि आपको स्लिप डिस्क, साइटिका, हर्निया से संबंधित किसी प्रकार की समस्या है तो यह अभ्यास ना करें। स्त्रियों के लिए यह अभ्यास काफ़ी अच्छा अभ्यास है, जो प्रजनन अंगों पर अच्छा प्रभाव डालता है। वह इन अंगों के विकारों में उपचारक आसन है।
इसे आप दोनों पैर से करें। एक बार दाएँ पैर को आगे लेकर आएँ, दूसरी बार अभ्यास करते हुए बाएँ पैर को संतुलन बनाने का प्रयास करें। इस अभ्यास के लिए आपकी पैरों की मांसपेशियों का लचीला होना ज़रूरी है। यह अभ्यास फेफड़ों का विस्तार कर उनकी कार्यक्षमता बढ़ाता है। उदर के अंगों पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। हाथों के जोड़ों का लचीला होना आवश्यक है। यह हाथों की मांसपेशियों को भी सबल बनाता है। पीछे झुकने वाले अभ्यास के बाद पुनः आप शशांकासन में आएँगे। कमर को कुछ देर विश्राम दें। प्रत्येक अभ्यास के बाद आपको विश्राम की स्थिति में रहना है। अगला अभ्यास कौन सा है? बकासन का। एक मिनट अगला अभ्यास बक ध्यानासन का अभ्यास या बकासन का अभ्यास। जिन्हें उच्च रक्तचाप या हृदय रोग की गंभीर समस्या है, वे यह अभ्यास ना करें। आप सबसे पहले दोनों हथेलियों को अच्छी प्रकार भूमि पर स्थापित करें, घुटनों को मोड़कर कंधों के समीप लेकर आएँ, कोहनियों के ऊपर दोनों भुजाओं में भली प्रकार स्थापित कर कर हाथों पर ज़ोर देकर हथेलियों पर दबाव देकर पंजों को उठाएँ। कुछ देर अंतिम स्थिति में संतुलन बनाते हुए रुकेंगे व धीरे से क्षमता अनुसार पैरों को वापस लेकर आएँगे। यह अभ्यास मांसपेशियों पर संतुलन प्रदान करने वाला अभ्यास है। वह मांसपेशियों पर अत्यधिक नियंत्रण की आवश्यकता होती है इस अभ्यास के दौरान। अगला अभ्यास भूनमन आसन का अभ्यास, जिन्हें साइटिका की समस्या है वे व्यक्ति ना करें। धीरे धीरे दोनों पैरों को अधिकतम खोलने का प्रयास करेंगे, कोशिश करेंगे दोनों पैरों को सीधा एक लाइन में खोलते हुए, दोनों पंजों को पकड़कर श्वास छोड़ते हुए माथा, ठुड्डी, छाती ज़मीन से लगाने का प्रयास करेंगे। अंतिम स्थिति में माथा या चिन आपकी ज़मीन से लगी हुई रहेगी, पेट व कंधे ज़मीन से लगे हुए रहेंगे भूनमन आसन की स्थिति में। यह अभ्यास स्त्री रोगियों के लिए लाभकारी अभ्यास है, पैरों में लचीलापन प्रदान करता है, साथ ही साथ उदर के अंगों पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। धीरे से पैरों को वापस लेकर आएँगे, धीरे से ऊपर उठते हुए पैरों को वापस लेकर आएँगे। सेकंड पॉज कीजिएगा। अगला अभ्यास पद्मासन के क्रम में गर्भपिंडासन अर्थात गर्भासन भी आप कह सकते हैं तथा कुक्कुटासन का अभ्यास एक साथ रहेगा, परंतु दो भिन्न भिन्न आसन है।
सर्वप्रथम गर्भपिंडासन का अभ्यास। आप पद्मासन लगाकर पिंडलियों व जंघाओं के बीच से, दाईं पिंडली व जंघा के बीच से दाएँ हाथ को निकालेंगे। बाईं पिंडली व बाईं जंघा के बीच से बाएँ हाथ को कोहनी तक या कोहनी से ऊपर जितना अधिकतम आप निकाल सकते हैं, निकालने का प्रयास करते हैं। हाथों का मज़बूत होना अति आवश्यक है इसमें। लचीला होना भी अति आवश्यक है। धीरे धीरे आप कोहनियों को मोड़कर हथेलियों को गालों पर स्थापित करते हैं। यह अभ्यास गुस्से को शांत करने वाला अभ्यास है, क्रोध पर नियंत्रण करता है। साथ ही साथ एड्रिनल ग्रंथि को नियमन करने वाला अभ्यास। यह अभ्यास तंत्रिका तंत्र से संबंधित समस्याओं में लाभकारी अभ्यास है तथा उदर के अंगों पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। उसी प्रकार धीरे से हाथों को अगला अभ्यास कुक्कुटासन का अभ्यास, जिसमें आप अपनी हथेलियों को ज़मीन से लगाते हैं और धीरे से संतुलन बनाते हुए हथेलियों के ऊपर और शरीर को ऊपर उठाने का प्रयास करते हैं। शरीर का पूरा भार दोनों हथेलियों पर रहता है। कुछ देर रुककर धीरे से आप वापस आएँगे। हाथों का मज़बूत होना ज़रूरी है तो आप हैंड स्ट्रेंथनिंग के अभ्यास करें। इससे पूर्व कुक्कुटासन का अभ्यास हाथों व कंधों की मांसपेशियों को मज़बूत करता है। यह पैरों के जोड़ों को तथा पैरों की मांसपेशियों को लचीला बनाता है। साथ ही साथ कुंडलिनी जागरण के लिए तथा मूलाधार चक्र को प्रभावित करने के लिए काफ़ी लाभकारी अभ्यास है। अगले आसनों के क्रम में पीठ के बल किए जाने वाले अभ्यास में सबसे पहले हम करेंगे कर्णपीड़ासन का अभ्यास। धीरे से पैरों को उठाकर सिर के पीछे लेकर आते हैं। जिस प्रकार पूर्व वीडियो में आपने जाना कि हलासन का अभ्यास किस प्रकार करना है, उसी के समान इसके लाभ और सावधानियाँ, परंतु कमर का और लचीला होना आवश्यक है। धीरे से आप अपने घुटनों को कंधों पर लगाते हुए कानों को दबाते हैं। कर्णपीड़ासन का अभ्यास, यह अंतिम स्थिति है। दोनों हाथ आपके आपस में बंधे हुए कमर के ठीक पीछे सीधे रहते हैं। आगे झुककर किए जाने वाले अभ्यासों के क्रम में ही कर्णपीठासन के बाद आप अगला अभ्यास भी देख सकते हैं किस प्रकार करना है, परंतु यह भिन्न अभ्यास है। सर्वांगासन का जाना इसी प्रकार है। हलासन से दोनों हाथों को कमर पर रखते हुए, कमर को सहारा देते हुए, श्वास भरते हुए पैरों को भूमि से ऊपर की ओर, आसमान की ओर उठाना है। पूरे शरीर का भार कंधों पर लेकर आए, कंधों से पैरों को ऊपर की ओर खींचें, गर्दन ज़मीन से लगी हुई रहे, हाथ कमर को सहारा देते हुए। यहीं से इसकी अगली स्थिति पद्म सर्वांग की स्थिति, जो एडवांस पोस्चर के अंतर्गत आता है, इसमें आप पद्मासन लगाकर अभ्यास करते हैं। कंधे से ऊपर कमर को, पैरों को बिल्कुल सीधा रखते हैं। पद्मासन की स्थिति में धीरे से वापस आएँगे, जिस प्रकार गए थे ठीक इसी प्रकार वापस आएँ। यह अभ्यास कमर पर और अधिक खिंचाव उत्पन्न कर वह कमर के आंतरिक अंगों की मालिश करता है। साथ ही साथ रक्त के संचार को पैरों से कम कर उदर क्षेत्र की ओर तथा कंधों की ओर बढ़ाता है। यह अभ्यास पाइल्स की व वेरिकोज वेन्स की समस्या के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। सर्वांगासन का अभ्यास व पद्म सर्वांग का अभ्यास। आसनों के क्रम में अगला अभ्यास आप देखेंगे, जिस प्रकार हमने खड़े होकर चक्रासन का अभ्यास किया था। यदि आप करने में असमर्थ हैं, यदि आपको अधिक कठिनाई होती है तो प्रारंभिक स्थिति में आप लेट कर भी चक्रासन का अभ्यास कर सकते हैं। पैरों को मोड़कर जंघाओं के पास रखें, हाथों को सिर के पीछे लेकर जाएँ, परंतु उंगलियाँ आपकी सिर की तरफ़ रहेंगी। वह धीरे से पैरों पर, हाथों पर ज़ोर देते हुए आप ऊपर की ओर उठते हैं। अंतिम स्थिति में कुछ देर रुकते हैं। वापस आते हुए आपको ऊपर की ओर देखना है। सावधानी पूर्वक सिर को ज़मीन पर स्थापित करते हुए शरीर को ढीला छोड़ दें। यह भी एक तरीका है चक्रासन के अभ्यास का। पेट के बल किए जाने वाले अभ्यासों में अगला अभ्यास पूर्ण भुजंगासन का अभ्यास। इसके लाभ व सावधानियाँ पिछली वीडियो में अर्धभुजंगासन के अभ्यास के दौरान बताई गई थी। आपको अर्धभुजंगासन की स्थिति में आना है। तत्पश्चात पैरों को मोड़कर आप धीरे से सिर की ओर लाने का प्रयास करते हैं। इसके लिए आपकी कमर का लचीला होना आवश्यक है। हथेलियों पर ज़ोर देते हुए कमर को पूरा पीछे की ओर लाते हुए धीरे धीरे जितना संभव हो सके रोकें। तत्पश्चात पैरों को सीधा करें। कमर को सीधा करके ज़मीन पर लेकर आएँ। अभ्यास के बाद कमर को विश्राम देने के लिए पैरों को मोड़कर शशांकासन में आएँ। घुटनों को खोलकर रखें, पंजों को मिलाकर रखें। पुनः अपनी स्थिति में वापस आएँगे। पेट के बल किए जाने वाले अंतिम अभ्यास धनुरासन के लिए। धनुरासन का अभ्यास वे व्यक्ति ना करें जिनका हृदय कमज़ोर है। उच्च रक्तचाप, हर्निया, कोलाइटिस, पेप्टिक अल्सर से संबंधित किसी प्रकार की समस्या है, वे यह अभ्यास ना करें। अभ्यास के लिए आपको ठुड्डी को ज़मीन से लगाना है, जिनको ज़मीन से लगाते हुए पैरों को कमर की ओर मोड़ लें। पैरों को अच्छी तरह पैरों के अंगूठों को हाथों से पकड़ लें, जिससे कि ग्रिप बन सके। श्वास भरते हुए कंधों को, छाती को ज़मीन से उठाएँ, जंघाओं को, पैरों को ऊपर की ओर खींचते हुए हाथों से कोहनियों को मोड़ने का प्रयास करेंगे। यह अंतिम स्थिति धनुरासन की, एडवांस पोस्चर की। अंतिम स्थिति में जितनी देर संभव हो सके रुकें। इसके लिए आपके हाथों का लचीला होना आवश्यक है। यह उदर के अंगों की मालिश कर उदर के अंगों को सबल बनाता है। पैनक्रियाज व एड्रिनल ग्लैंड को प्रभावित करता है। किडनी पर मसाज करता है यह अभ्यास। पाचन तंत्र की कार्यक्षमता को बढ़ाता है। प्रजनन अंगों पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। स्त्री रोगों के लिए यह लाभकारी अभ्यास है। जिन्हें कब्ज की गंभीर समस्या होती है, उनके लिए यह अच्छा अभ्यास है। यह अभ्यास मासिक धर्म, मधुमेह व अन्य विकारों में लाभकारी अभ्यास है। धनुरासन का अभ्यास धीरे से वापस आते हैं।
जिस प्रकार आप जाएँगे उसी प्रकार वापस आएँगे। यदि प्रारंभ में आप हाथों को मोड़कर कोहनियों को ऊपर की ओर न ला सकें तो जितना जा सके उसी स्थिति में रुकने का प्रयास करें। कमर के व कंधों के लचीला होने पर ही आप पूर्ण धनुरासन की स्थिति में जा सकते हैं। अभ्यास के बाद शशांकासन का अभ्यास करें। व अंत में शवासन का अभ्यास। प्रत्येक योगासन के बाद शवासन का नियमित अभ्यास करें। शरीर को शिथिल रखें। शवासन का अभ्यास शारीरिक व मानसिक शिथिलता प्रदान करता है। शारीरिक व मानसिक तनाव कम करता है। पूर्ण रूप से लंबा गहरा श्वास प्रश्वास, शरीर ज़मीन पर ढीला।